मुझे सौब दो कश्मीर 15 दिन में मिटा देंगे आतंकियों का नामों निशान। आतंकियों के नामों निशान को मिटाने के लिए देश की जन्ता बेताब है। आपको बता दें कि पिछले कुछ दिनों से जम्मु कश्मीर में गैर जम्मु कश्मीरी लोगों पर आतंकी हमले बढ़े हैं। बीते रविवार को भी बिहार के दो लोगों की हत्याई कर दी गई इन दो लोगों की हत्याओं के बाद राजनिती काफी तेज हो गई है इसी बीच गैर कश्मीरियों को निशाना बनाए जाने पर बिहार के पूर सीम जीतन राम मांजी ने ट्विट किया है इस ट्विट में उन्होंने लिखा है कि कश्मीर में लगातार हमारे निहत्य बिहारी भायों की हत्याई की जा रही है जिससे मन काफी व्यतीत है अगर हालात में बदलाव नहीं हो पा रहे तो प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी से आगरा है कि कश्मीर को सुधारने की जिम्मेदारी हम बिहारियों पर छोड़ दीजिए 15 दिन में सुधार नहीं दिया तो कहिएगा वहीं दूसरी तरफ मिगाले के राजेपाल सत्यपाल मलिक ने आतंकियों पर बड़ा बयान दिया है उन्होंने कहा है कि जब वो जम्मु कश्मीर के राजेपाल थे तो आतंकी घटनाये नहीं होती थी श्री नगर के 50 किलोमेटर के दैरे में आतंक वादियों की घुसने की हिम्मत नहीं होती थी घाटी में गैर कश्मीरियों पर बढ़ते हमले के बाद लोगों में गुस्सा बढ़ता जा रहा है आपको बता दें कि घाटी में सुरक्षावलों के ओपरेशन से आतंकी संगठन बौकला गए हैं अब वे गैर कश्मीरी निहते मजदूरों को टार्गेट बना रहे हैं मजदूर बिहार के रहने वाले हैं घायल की पहचान चुनचुन रिशीदेव के तौर पर हुई है वहीं मारे गए दो मजदूरों के नाम राजा रिशीदेव और जोगिंदर रिशीदेव हैं ऐसे में अब सेना ने आतंकियों के खिलाफ ओपरेशन ओल आउट को और तेज कर दिया हैं आतंकियों को ढूंड ढूंड कर मारा जा रहा हैं आपसे अनुरोध है कि आप इस खबर को अधिक सदिक शेर कीजिए साथी नीचे दिये गए कमेंट बॉक्स में अपनी राइस जरूर रखे क्योंकि आपकी राइस सबसे एहम है फिलहाल के लिए इतना ही देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रह आपकी ए वी एफन नीज